मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हमारे साइंस में फोर चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं और चारों चैप्टरों की आपके पास पीडीएफ भी आ चुकी है। आपने उसको अपने आंसर कॉपी में कंप्लीट कर लिया होगा। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना fifth chapter acids bases and salt. ठीक है, देखिए जितने भी केमिकल्स हम यूज़ करते हैं अपने घरों में, या तो वो एसिड हो सकते हैं या बेसिस हो सकते हैं या सॉल्ट हो सकते हैं। ठीक है, इनको हम और अच्छी तरह से समझने की कोशिश करेंगे इस चैप्टर में कि एसिड क्या होते हैं, बेस क्या होते हैं और सॉल्ट क्या होते हैं। सबसे पहले आप अपने बुक को ओपन कर लीजिए और पेज नंबर 53 पर आ जाइए, चैप्टर 5 पेज नंबर 53, acids bases and salt. अब देखिए यहाँ आप कुछ पिक्चर देख रहे हैं। कर्ड खाने में कैसा होता है? सोर। टैमरिंड, टैमरिंड का भी टेस्ट कैसा होता है? Sour. Baking soda, it is sour. Amla, its taste is sour. Vinegar, its taste is sour. And sugar solution, its taste is sweet. Okay, तो यहाँ कुछ मटेरियल्स हैं, इनका टेस्ट कैसा है? सोर, खट्टा। ठीक है, तो we use many substances in our daily life, some of them are shown in blue. Acids, substance like lemon, vinegar, curd, etcetera taste sour. Do you know why? It is because these substances contain chemicals called acid. तो इसका मतलब क्या हुआ, जो भी चीज़ आपको खाने में खट्टी लग रही है इसका मतलब क्या है, उसमें एसिड है। ठीक है, केमिकल सब्सटेंस। ठीक है, साइंटिफिकली जो सब्सटेंस है उसमें है, जो भी खाने में चीज़ खट्टी होती है उसको क्या कह सकते हैं हम? एसिड। या हम ये बोल सकते हैं जो चीज़ खाने में खट्टी लग रही है उसमें क्या है? Chemical acid, which give them their sour taste. इस वजह से उनका टेस्ट कैसा हो जाता है? Sour. The term acids comes from the Latin word acidus which means sour. अब ये जो एसिड सब आया ये कहाँ से बना? लैटिन वर्ड से। जैसे इंडिया में संस्कृत और अदर लैंग्वेज चलती है ना, संस्कृत, हिंदी, उर्दू, पंजाबी, मलयालम, कन्नड़, इसी तरह एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है लैटिन। ठीक है, एक्चुअली ये इंटरनेशनल लैंग्वेज जो साइंटिफिक लैंग्वेज है, हम ऐसा बोल सकते हैं, वो लैटिन लैंग्वेज है। तो लैटिन लैंग्वेज का एक वर्ड है एसिडस, और उस एसिडस का मीनिंग होता है सोर। ओके, तो एसिडस मतलब खट्टा। ठीक है, तो जो खट्टी चीज़ें होती हैं उनमें खट्टापन होता है, ऐसा हम बोल सकते हैं। तो वो जो खट्टापन है उसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एसिड। और ये जो एसिड वर्ड है ये कहाँ से आया? ये एसिड वर्ड आया है लैटिन लैंग्वेज के एसिडस से। इसका मतलब क्या होता है? Sour. All acids have sour a taste.
Sorry, all acids have a sour taste. अब एक्टिव, एक्टिविटी 1 है। एक्टिविटी 1 में आपको क्या करना है, एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है substance and taste, vinegar and sour. अब इसमें हमने चैप-, अ, फर्स्ट पेज नंबर 53 पर कुछ एडिबल आइटम्स हैं और उनके नेम और उनका टेस्ट लिखना है। मैंने आपको सबके टेस्ट बताए थे, बस उनको लिखते जाइए और इस एक्टिविटी को कंप्लीट कीजिए। We find acids all around us in chemical laboratories, foodstuff, homes, factories and even inside our body. Do you know that an acid called hydrochloric acid is present inside your stomach that helps you to digest your food? The sour taste of lemon or orange is due to the presence of citric acid. Green apples are sour due to the presence of malic acid. The following tables gives you the name of certain substance then acids present in them. अब देखिए जितने भी एडिबल आइटम्स उनमें एसिड्स तो होते हैं, लेकिन उनके नेम अलग-अलग हैं, ठीक है। जैसे क्या-क्या नेम है, जो ग्रीन एप्पल होता है उसमें मैलिक एसिड होता है, जो लेमन और ऑरेंज होता है उसमें सिट्रिक एसिड होता है। तो जो टेबल 1 है इसमें डिफरेंट टाइप के सब्सटेंसेस हैं और उनमें कौन-कौन सा एसिड है वो है, उम, उनके नेम लिखे हुए हैं। देखिए मैं रीड कर देता हूँ। अ, सोर मिल्क और कर्ड लैक्टिक एसिड, तो जो सोर मिल्क और कर्ड होता है उसमें कौन सा एसिड होता है, lactic acid. Citrus fruit like orange, lemon, amla, उसमें सिट्रिक एसिड होता है। Unripe green apple malic acid, tamarind tartaric acid. Ant sting, जो चींटी होती है जब वो हमको काटती है, स्टिंग करती है, तो उसमें कौन सा एसिड, उसमें भी एसिड होता है और उसके एसिड का नाम क्या है, fumaric acid. Vinegar acetic acid, tea tannic acid, ठीक है। आपसे एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, टी में what chemicals found in tea, तो नेम टैनिक। टैनिक की वजह से जो टी का फ्लेवर होता है ना, वो टैनिक की वजह से होता है। Most acid used in the laboratory are corrosive, that is may attack some substances and may even burn in your skin, but all acids are not dangerous, they have many different uses. अब देखिए कुछ एसिड्स जो होते हैं वो लेबोरेटरी में होते हैं, कोरोसिव होते हैं, ठीक है। कुछ जो होते हैं वो हमारी स्किन को बर्न कर सकते हैं, लेकिन सारे एसिड डेंजरस नहीं होते हैं। और एसिड्स के डिफरेंट यूजेस भी हैं। क्या-क्या यूजेस हैं चलिए देखते हैं उनको। First use at page number 54 and come to the page number 55. Some acids are required by our body. Fruit juices like orange juice contain citric acid. कुछ एसिड्स हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी होते हैं, जैसे सिट्रिक एसिड जो ऑरेंज में होता है। Vinegar contain acetic acid which used as a food preservative. आपने जो मार्केट से परचेज करके पिकल्स खाए होंगे उनमें विनेगर होता है और विनेगर में सिट्रिक एसिड होता, सॉरी एसिटिक एसिड होता है। Food is pickled in vinegar, okay, this prevents it from getting spoiled. और ये क्या करता है, ये दो काम करता है, एक तो जो पिकल होता है उसको फ्लेवर देता है, सोरी फ्लेवर्ड, सेकंड इसको स्पॉइल होने से बचाता है। An acid called sulphuric acid is used in car batteries. जो कार की जो बैटरीज होती हैं उनमें सल्फ्यूरिक एसिड का यूज़ होता है। Acids are use in many experiments, और साइंस लैब में भी एसिड्स के डिफरेंट यूजेस होते हैं, ठीक है। Some commonly used acids in a laboratory are listed in the table below. कुछ एसिड्स के नाम टेबल में लिखे हुए हैं। एसिड हाइड्रोक्लोरिक एसिड, उसका केमिकल रिप्रेजेंटेशन याद रखिए। साइंस में हम नेम भी लिखते हैं और उसका रिप्रेजेंटेशन भी लिखते हैं, मीन्स उसको केमिकली सिंबल के फॉर्म में कैसे लिखेंगे। तो देखिए hydrochloric acid symbol H capital C capital और L small H C L. Sulphuric acid H two two time H S capital O और O four four time O sulphuric acid. Nitric acid, nitric acid का रिप्रेजेंटेशन क्या है, कैपिटल एच कैपिटल एन और कैपिटल ओ और O three time O three, ठीक है। तो कैसे रीड करेंगे हम, hydrochloric acid H C L, sulphuric acid H two S O four, nitric acid H N O three, ठीक है। चलिए ये तो थे एसिड्स। अब bases, bases are chemical that are opposite to acid, ठीक है। अब एसिड्स का टेस्ट कैसा होता है, सोर, तो बेसिस का टेस्ट कैसा होगा, बिटर, सोर का opposite bitter. You taste baking soda in the first activity, was it sour, bitter, salty और sweet to taste? Now put a drop of two of baking soda solution on your hand and rub it. Does it produce soapy feeling? क्या है, आपको थोड़ा सा बेकिंग सोडा रखना है, पानी सॉल्यूशन बनाना है हथेली पर और उसको रब करो, फील करो कैसा फीलिंग आ रहा है आपको, soapy. Such substance that are bitter in taste and produce a soapy feeling are called base. Okay, तो जो बेकिंग सोडा होता है वो सोपी फीलिंग देता है, साबुन जैसी फीलिंग देता है, चिकनापन, ठीक है। और जो उसका टेस्ट होता है बिटर होता है। तो जो बेस है, बेस की प्रॉपर्टी पता पड़ गई, दो प्रॉपर्टी होती हैं बेस की, बेस कैसे होते हैं या बेस का टेस्ट बिटर होता है और उनको टच करने पर कैसी आती feeling, soapy feeling. Baking soda is an example of base. Substances which contain base are said to be basic in nature.
ठीक है, अब यहाँ से एक केमिकल टर्म याद रखिए, ऐसे सब्सटेंस जिनमें बेस होता है उनको बेसिक इन नेचर कहते हैं। Like many acids many bases can also burn your skin. जैसे कुछ एसिड्स हमारी स्किन को जला देते हैं, इसी तरह कुछ बेस भी हमारी स्किन जला सकते हैं। दे आर कोरोसिव और उससे हमको, अ, हार्म हो सकता है। So we should handle acid and bases with great care, और इसलिए हमको एसिड और बेस अच्छी तरह से सावधानी से यूज़ करना चाहिए। Some common bases are listed in the table given table, table number 3। अब देखिए इस टेबल में कुछ एसिड्स हैं, सॉरी बेसेस हैं, मैं उनके नाम भी पढ़ देता हूँ और उनके केमिकल रिप्रेजेंटेशन भी। ठीक है, केमिकल रिप्रेजेंटेशन रीड करना मैंने एसिड्स में बता दिया। ठीक है, अब मैं यहाँ पढ़ के बताता हूँ। और सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसका chemical representation N A O H, capital N small A capital O इस और capital H. Sodium hydroxide. Potassium hydroxide K O H, capital K capital O capital H. Magnesium hydroxide M G in bracket O H whole twice, M capital G capital O cap, M capital G small O capital और एच कैपिटल। ठीक है, ये इसका केमिकल रिप्रेजेंटेशन याद रखिए। जो लेटर कैपिटल है उसको कैपिटल ही लिखना है और जो स्मॉल है उसको स्मॉल ही लिखना है। सिंबल हम चेंज नहीं कर सकते। ठीक है, मैं टीचर होके चेंज नहीं कर सकता, आप तो स्टूडेंट हैं, इसलिए आपको भी सिंबल चेंज नहीं करना है। जो लेटर कैपिटल है उसको कैपिटल ही याद रखना है और जो स्मॉल है उसको स्मॉल ही याद रखना है। ठीक है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम हाइड्रोक्साइड का रिप्रेजेंटेशन क्या है? Capital N capital H H four time capital O and capital H. क्या आप रीड करेंगे इसको? N H four O H. Baking soda, capital N small A capital H capital C capital O और O three time, N A H C O three, ऐसे ही रीड करते हैं उसको। केमिकल हाइड्रोक्साइड, इसका केमिकल रिप्रेजेंटेशन क्या है? Capital C small A in bracket capital O और कैपिटल एच और होल ट्वाइस। इसको कैसे रीड करते हैं? C A in bracket O H whole twice. ठीक है, तो ये कुछ, अ, बेसिस के कॉमन नेम और उनके, अ, केमिकल रिप्रेजेंटेशन है। एक बार और रीड कर देता हूँ। Sodium hydroxide N A O H, potassium hydroxide K O H, magnesium hydroxide M G O H whole twice, aluminium hydro ammonium hydroxide N A sorry N H four O H, baking soda N A H C O three, calcium hydroxide C A O H whole twice. Okay, come to the next page. अब देखिए कुछ ऐसी चीज़ें चाहिए जो हमको बिना उनको टच किए पता पड़ जाए कि वो एसिड है या बेस। क्यों? क्योंकि अगर हम एसिड को टच करेंगे तो some acids are very harmful, they burn our skin. अगर हम बेसिस को डायरेक्ट टच करेंगे तो some bases are very harmful and they burn our skin. तो हम एसिड से भी जल सकते हैं और बेस से भी जल सकते हैं, और हमको पता करना है कि सब्सटेंस एसिड है या बेस। तो जो केमिकल हमको ये बताएगा कि जिस सब्सटेंस को हम यूज़ कर रहे हैं it is acid और बेस, उस केमिकल को बोलेंगे हम indicators. Okay, so indicators are the chemical which is use to identify the things whether it is acid और base. So come to the next page, page number 56. Most acids and bases are colorless. सबसे पहली चीज़ तो जो एसिड होते हैं और बेस होते हैं वो कलरलेस होते हैं मोस्टली, <coughs> तो हम बाय कलर नहीं पहचान सकते। Just like clear water means अगर हम तीन टेस्ट ट्यूब ले लें और एक में एसिड, एक में बेस और एक में वाटर फिल कर दें तो we are unable to identify them by seeing. Okay, हम पता ही नहीं लगा सकते कि वाटर किस में है, एसिड किस में और बेस किस में है। How can we know whether a substance is acidic और बेसिक, और can we test all the liquids? No, in order to test whether the substance is acidic or basic, we use a special substance called indicators. <coughs> Okay, तो इंडिकेटर्स क्या हुए? ऐसे सब्सटेंस हैं जो हमको बताते हैं कि कौन एसिड है और कौन बेस। अब इसकी डेफिनेशन हाईलाइट है डार्क ब्लैक कलर में। An indicator is a substance that change colour in acid और बेस। अब इंडिकेटर्स क्या होते हैं? ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो एसिड्स के साथ रिएक्शन करके कोई डिफरेंट कलर अटेन करते हैं और बेस के साथ करके रिएक्शन करके डिफरेंट कलर अटेन करते हैं। फिर हम उन कलर के बेस पर एसिड और बेस को पहचान लेते हैं। Indicator shows different colour in acid and base. Some examples of indicators are turmeric, हल्दी। <coughs> हल्दी एक नेचुरल सब्सटेंस है और हल्दी से आप पहचान सकते हैं एसिड है या base. Red cabbage, red cabbage से भी हम पहचान सकते हैं सब्सटेंस एसिड है या base. Litmus, phenolphthalein, methylene orange, China rose petals etcetera. ये कुछ सब्सटेंस है जिनसे हम मटेरियल को एसिड और बेसिक पहचान सकते हैं। Let us now understand how these indicators work. तो अब हम ये समझेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। आज इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर जो होगा उस लेक्चर में हम समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरह जो इंडिकेटर्स होते हैं उनसे हम पता लगा सकते हैं कि सब्सटेंस एसिड है या बेस है। क्यों पता लगाना है हमको? Because acids and bases both are harmful to our skin. They are corrosive and burn our skin, most of them. <coughs> Okay बेटा, तब तक के लिए गुड बाय।